नवश्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्री की बहुत बहुत शुब कामना है नवरात्री का महत्व क्या है यह तो आप सभी जानते हैं होंगे बस इस करोना काल में जैसे इतने टाइम से हम लोग तरस थे, सब कोई परिशान थे ये नवरात्री हमारे लिए एक transition period की तौर पे आया है हमारे लिए एक खुशाली का मौका लेकर आया है करोना की चीज़ें कम हो रही है अब हम खुशाली की तरह बढ़ रही है ये राइक समय है जब हम अपने घरों को अच्छे से पूजा पाट करें अपने घर में अच्छा कपूर चलाए अच्छी खुश्बू रखे घर के अंदर इससे हमारे घर की जितनी में negative energy अउसर दूर हो जाए अच्छी energies बनी रहें अच्छा समय रहे और आगे चलके हमारा त्योहार भी अच्छा चले जो दिवाली का त्योहार आ रहा है हमारा इस अवसर पर मैं अपना लाउच करना चाहूँगा मैं आप लोगों को इसकी खासे बताना चाहूँगा यह हमारा वास्तु पूजा शंक यंतर है जो आप अपने घरों में धारन जरूर करिए इसको अपने पूजा किठाली में रखिए यह जो वास्तु पूजा शंक्यंतर है हमारे गुरुजी स्वामी मुर्गा नंजी की देन है उनी के आश्रम में गंगा जी किनारे बहुत सारे भात हमिल करके इसको बनाते है इसको घर में धारन करने से घर में सुक शांती की वृद्धी होती है कोई भी पूजा में हमारी बाधा नहीं आती है पूजा हमारी जो हम करते हैं वो सफल होती है और इससे हमारे घर का जो वातवरान है वो बहुत शुद्ध होता है, इस पूजा शां की अंतरको आप अपने धनकी अस्तान पी लख सकते हैं, उससे घर में धनकी वृद्धी होती है, आप इसको अपने लॉकर में अपने सेफ में रखेंगे, तो आपके घर में धनकी कभी भी कमी नहीं होगी, आप इसको तुरंत धारन कर सकते हैं, आप हमारे नीचे तिये वे नम्मरों पे आप फोन कर सकते हैं, आप इमेल कर सकते हैं, और जल से जल इसको आप मंगाईए, जिससे नौरात कम आपका समय अच्छे पीते और आपके घर में सुख शांती बनी रहे, नमशकार और फिर इस फेस्टिबल सीज की आप लोग को बहुत बहुत शुब कामना हैं और बहुत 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 बढ़ाई हैं, हन्यवाद.